एक रिपोर्ट शेयर किया गया है association of mutual funds in India के द्वारा। इन्वेस्टर्स अब बहुत बड़े नंबर्स में अपना SIP अकाउंट बंद करवा रहे हैं। पिछले 12 महीनों में ऑन एन एवरेज हर महीने 9.2 लाख SIP अकाउंट शुरू हो रहा था, पर फरवरी 2023 में ये डिक्लाइन होकर 6.6 लाख अकाउंट ओपन हुआ है और फरवरी 2023 में ही 14.3 लाख SIP अकाउंट बंद किया गया है।
For SIPs, uh, which has been growing month on month, we are seeing those numbers go up, but now it seems that SIP stoppage is actually happening too in these markets.
इसमें निवेशकों के SIP के जरिए म्यूचुअल फंड में निवेश बंद करने वालों की संख्या बढ़ी है।
बट SIP खातों को बंद करने की तादाद बढ़ गई है।
एक्सपर्ट की राय ये है कि मार्केट अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है, इसीलिए लोग अपना SIP अकाउंट बंद करवा रहे हैं। सेंसेक्स पिछले एक साल में माइनस वन पॉइंट टू थ्री परसेंट का रिटर्न दिया है, वहीं निफ्टी फिफ्टी ने minus two point three nine percent का रिटर्न दिया है। इस वीडियो में आप सीखेंगे कि अभी क्यों सही टाइम हो सकता है SIP शुरू करने के लिए, और साथ ही साथ हम ये सीखेंगे कि SIP बेटर है या lumpsum investment long term wealth के लिए। SIP यानी सिस्टमैटिक इन्वेस्टमेंट प्लानिंग। इसमें आप हर महीने एक स्पेसिफिक डेट पे ऑटोमेटिकली आपके बैंक अकाउंट से पैसे इन्वेस्ट हो जाते हैं आपके चुने म्यूचुअल फंड्स में। SIP के तीन बहुत ही इंपॉर्टेंट फायदे हैं। नंबर वन, आप एक डिसिप्लिन्ड इन्वेस्टर बन जाते हैं। SIP स्टार्ट करने के बाद आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, आपको डिसिप्लिन्ड होना ही पड़ेगा क्योंकि हर महीने पैसे इन्वेस्ट होते हैं। वैसे आप SIP को कभी भी पॉज या स्टॉप कर सकते हैं और बाकी पैसे इन्वेस्टेड रहेंगे और ग्रो भी होंगे, पर फिर भी SIP से आप बिना किसी एफर्ट से डिसिप्लिन बन जाते हैं क्योंकि कंसिस्टेंसी मेंटेन रहती है आपकी इन्वेस्टमेंट्स की। नंबर टू, आपको रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलता है। जब आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको यूनिट्स मिलते हैं, वो डिपेंड करता है किस एनएवी पे आपने खरीदा है। एनएवी का मतलब है नेट एसेट वैल्यू। जैसे कंपनी की शेयर प्राइस होती है, उसी तरह म्यूचुअल फंड कंपनीज की एनएवी होती है। चलिए इसे एग्जाम्पल समझते हैं। तो मान लीजिए आपने फर्स्ट जनवरी 2023 में एक म्यूचुअल फंड में दस हजार रुपए इन्वेस्ट किए और नेट एसेट वैल्यू था उस दिन पंद्रह रुपए का। तो यूनिट्स निकालने का फॉर्मूला बहुत ही सिंपल है, invested amount divided by NAV. तो आपको 666.67 यूनिट्स मिला अपने पहले SIP से। दूसरे मंथ ठीक एक तारीख को फिर से आपके दस हजार रुपए इन्वेस्ट हो गए और उस दिन एनएवी था सेवनटीन रुपीज का, तो आपको यूनिट्स थोड़े कम मिले। जैसे कि आप देख सकते हैं कि आपको 588.24 यूनिट्स मिले। नेक्स्ट महीने का भी आप एनएवी देख सकते हैं 12, 16 एंड 10। तो जब आप अपने एनएवी का टोटल करेंगे और उसका एवरेज निकालेंगे तो आप देख सकते हैं कि पिछले पांच महीनों में अपने SIP इन्वेस्टमेंट्स में आपने ऑन एन एवरेज 14 रुपीस के एवरेज एनएवी से आपने ये सारे यूनिट्स खरीदे हैं। मान लीजिए आपने 1 जुलाई 2023 में अपने सारे यूनिट्स को बेच दिया या उसे रिडीम कर लिया और उस दिन एक एनएवी का प्राइस था एटीन रुपीज, तो आपने टोटल 66,838.24 रुपीज कमाया। यही अगर आपने पचास हजार रुपए फर्स्ट जनवरी 2023 में ही LUMPSUM इन्वेस्ट किया होता और उस दिन एनएवी चल रहा था पंद्रह रुपए का, तो आपको 3,333.33 यूनिट्स मिलती। और आपने अगर अपने LUMPSUM investment को रिडीम किया होता एक जुलाई 2023 में तो आपको सिक्सटी थाउजेंड रुपीज मिलते हैं, जो छह हजार रुपए कम है SIP वाले स्ट्रैटेजी से। तो यही है रुपी कॉस्ट एवरेज जो आपको SIP में मिलता है। तीसरा बेनिफिट है पावर ऑफ COMPOUNDING. मैंने SIP कैलकुलेटर ओपन किया है। मान लेते हैं आप पंद्रह हजार रुपए पर मंथ से पच्चीस साल की उम्र में आपने SIP शुरू किया और बीस साल तक आप करने का सोच रहे हैं और आपका एक्सपेक्टेड रिटर्न्स मान लेते हैं फिफ्टीन परसेंट एनुअली होने वाला है। तो आप देख सकते हैं कि बीस साल बाद यानी जब आप पैंतालीस के होंगे आपका इन्वेस्टमेंट टू पॉइंट थ्री करोड़ का हो चुका होगा, जिसमें आपने 36 लाख रुपीस इन्वेस्ट किया है और आपको 1.9 करोड़ का रिटर्न्स मिला है। अभी आप देखेंगे COMPOUNDING का पावर 45 की एज में अभी आपके पास एक अच्छी जॉब है और आपको फिलहाल पैसों की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आपने दो साल पंद्रह हजार का SIP कंटिन्यू किया, तो आप देखिए 2.3 करोड़ आपके 3.1 करोड़ हो चुके हैं, यानी दो सालों में आपने 80 लाख रुपए कमाया है। अभी आपने चलिए तीन साल और कंटिन्यू किया और आप देख सकते हैं कि 3.1 करोड़ अब 4.9 करोड़ हो चुका है, यानी लास्ट थ्री इयर्स में आपने 1.8 करोड़ कमाया है। मान लेते हैं कि आपको सच में पैसों की अभी जरूरत नहीं है और आप तीन साल और कंटिन्यू करेंगे तो अब आपका 4.9 करोड़ अब 7.8 करोड़ हो जाएगा, यानी लास्ट थ्री इयर्स में आपने 2.9 करोड़ कमाया है। तो 35 साल अगर आप इन्वेस्टेड रहते हैं तो आपका इन्वेस्टमेंट वैल्यू 22.3 करोड़ हो चुका होगा। और आप देख सकते हैं कि 20 साल में आपका इन्वेस्टमेंट वैल्यू था 2.3 करोड़ और नेक्स्ट 15 इयर्स में आपने 20 करोड़ रुपए कमाए हैं। तो यही है पावर ऑफ COMPOUNDING. तो SIP के तीन मेजर बेनिफिट्स हमने सीखा। Number one, discipline investing, number two, rupee cost average, number three, power of compounding. अब आते हैं LUMPSUM पे। LUMPSUM में आप एक बड़ा अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं म्यूचुअल फंड्स में। इसका पहला फायदा ये है कि इसमें कोई भी फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट नहीं है, यानी SIP की तरह आपको हर महीने इसमें इन्वेस्ट नहीं करना होता है और आपको टेंशन नहीं रहती है कि अपने बैंक अकाउंट में इनफ बैलेंस रखने की। दूसरा बेनिफिट है आपको बेटर रिटर्न्स मिल सकता है अगर मार्केट ऊपर जाता है। तो चलिए पिछले एक्सेल शीट से ही हम समझते हैं कि कैसे LUMPSUM से आपका फायदा हो सकता है। अज्यूम करते हैं कि हर महीने मार्केट ऊपर जा रहा है जिससे एनएवी का प्राइस बढ़ रहा है, तो 15 से 20, फिर 22 से 25, आप देख सकते हैं कि एनएवी बढ़ने पर आपको यूनिट्स कम मिल रहे हैं, तो एवरेज आया 22.4 का, तो टोटल यूनिट्स आपको मिला 2354.55। और फर्स्ट जुलाई 2023 में आपने रिडीम किया अपने SIP को और उस दिन एनएवी चल रहा था थर्टी टू रुपीस का, तो टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू बना seventy five thousand three hundred forty five point four five rupees.
और अगर आपने इतने ही पैसे LUMPSUM में इन्वेस्ट किए होते फर्स्ट जनवरी 2023 में, जब उसका एनएवी था फिफ्टीन रुपीस का, तो आपको 3333.33 यूनिट्स मिलते। और आपने अगर फर्स्ट जुलाई 2023 में रिडीम किया होता LUMPSUM investment को और उस वक्त एनएवी था थर्टी टू रुपीस का, तो आपका इन्वेस्टमेंट वैल्यू होता one lakh six thousand six hundred sixty six point six seven rupees. दोनों का अगर आप डिफरेंस देखेंगे तो अराउंड थर्टी वन थाउजेंड रुपीज का डिफरेंस आता है। तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है LUMPSUM investment में, अगर मार्केट ऊपर जाता है तो आपको रिटर्न्स भी अच्छे मिलते हैं। अब आते हैं मेन क्वेश्चन पे, SIP करे या LUMPSUM करे। मोस्टली एक्सपर्ट्स कहते हैं कि SIP बेटर है एक बिगिनर के लिए एंड LUMPSUM investment बेटर है एक एक्सपीरियंस इन्वेस्टर के लिए, क्योंकि SIP आप कभी भी शुरू कर सकते हैं। मार्केट कैसा परफॉर्म कर रहा है इससे उतना फर्क नहीं पड़ता है, पर LUMPSUM investment में आप मार्केट को टाइम कर रहे होते हैं जो ज्यादा रिस्की होता है। और SIP इतना ज्यादा पॉपुलर है कि लोग कहते हैं कि SIP बेटर है LUMPSUM से, पर ऐसा हम हर एक सिनेरियो में नहीं कह सकते। एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे कोटक फ्लेक्सी कैप फंड को यूज किया है, ये इन्वेस्टमेंट रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है। तो आप देख सकते हैं फर्स्ट अप्रैल 2020 में इनका एक एनएवी यानी नेट एसेट वैल्यू की प्राइस थी ट्वेंटी एट रुपीज। तो एक्सेल शीट पर डेट वाले कॉलम में zero one zero four two thousand twenty type करते हैं और मान लेते हैं आपने पांच हजार रुपए से SIP शुरू किया है इस दिन, तो आपको 178.57 यूनिट्स मिलेगा। तो नेक्स्ट मंथ एक तारीख को फिर से पांच हजार रुपए ऑटोमेटिकली इन्वेस्ट हो गए इस म्यूचुअल फंड्स में। तो उस दिन एक एनएवी का कॉस्ट था thirty one point zero nine rupees. तो इस सेल को नीचे ड्रॉप करेंगे तो आप देख सकते हैं आपको 160.82 यूनिट्स मिला। ऐसा करके मैंने पूरे साल का amount invested and NAV plus units calculate कर लिया है। फर्स्ट अप्रैल 2020 से फर्स्ट दिसंबर 2020 तक टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ है forty five thousand rupees and total units मिला है 1283.74। मान लेते हैं जितना आपने SIP में इन्वेस्ट किया है पूरे साल में, अगर आप उतना ही LUMPSUM इन्वेस्ट करते तो क्या आपको फायदा होता या नुकसान होता, चलिए वो भी देख लेते हैं। तो मैंने LUMPSUM में ऐड किया है फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज और फर्स्ट अप्रैल 2020 में एक एनएवी का कॉस्ट था ट्वेंटी एट रुपीज, तो टोटल यूनिट्स आया 1607.14। और मान लीजिए आपने फर्स्ट जनवरी 2021 में अपने सारे यूनिट्स बेच दिया SIP में भी और LUMPSUM में भी, तो चलिए इनका डिफरेंस देखते हैं। तो फर्स्ट जनवरी 2021 के अनुसार एक एनएवी का कॉस्ट है 45.36 रुपीस, तो टोटल SIP वैल्यू आएगा number of units multiplied by NAV, जो अराउंड 58,000 रुपीस आएगा। सिमिलरली हम LUMPSUM का भी कैलकुलेट कर लेते हैं, number of units multiplied by NAV, ये आएगा अराउंड 72,000 रुपीस। तो SIP में एब्सोल्यूट रिटर्न आया है 29.40% का। LUMPSUM का कैलकुलेट करें तो इसका एब्सोल्यूट रिटर्न आया है 62% का। पहले आठ महीने में तो LUMPSUM investment ने बेटर परफॉर्म किया है। इसे अगर कंटिन्यू करे आज के डेट तक तो क्या डिफरेंस आएगा, चलिए वो भी देख लेते हैं। फर्स्ट जनवरी 2021 से आपने पांच हजार रुपए का SIP कंटिन्यू किया और उस दिन एनएवी था 45.36 का। इसी तरीके से मैंने फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 तक का एनएवी एंड यूनिट्स कैलकुलेट कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कि टोटल इन्वेस्टमेंट हुआ है एक लाख अस्सी हजार रुपए का और टोटल यूनिट्स मिला है 3745.88 का। और ये जो 57.1 का वैल्यू है ये एनएवी है 28 मार्च 2023 का, और ये अज्यूम करते हैं कि इस दिन हमने सारे यूनिट्स को रिडीम किया है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू हुआ एक लाख अस्सी हजार का, तो टोटल SIP वैल्यू आया टू लाख सेवनटीन थाउजेंड का, तो एब्सोल्यूट रिटर्न आएगा 18.83% का। फर्स्ट अप्रैल 2020 को 45,000 रुपीस LUMPSUM इन्वेस्ट हुआ है, जिसपे कुल यूनिट्स मिला है 1600 और फर्स्ट जनवरी 2021 में एक लाख पैंतीस हजार का LUMPSUM investment हुआ है। तब आपको 2976 यूनिट्स मिले हैं, तो टोटल यूनिट हुआ 4583.33। तो SIP एंड LUMPSUM के यूनिट डिफरेंस देखते हैं तो 800 ज्यादा यूनिट्स मिले हैं LUMPSUM investment में। तो टोटल इन्वेस्टमेंट वैल्यू है एक लाख अस्सी हजार रुपए, टोटल SIP वैल्यू आया टू लाख सिक्सटी थाउजेंड के अराउंड एंड एब्सोल्यूट रिटर्न आया 45.39% का। तो अगर एब्सोल्यूट रिटर्न्स में डिफरेंस देखें तो वो है अराउंड 26.57 का। आप एनएवी का प्राइस चार्ट देख सकते हैं। SIP में नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं छोटा सा है कंपेयर टू LUMPSUM investment में। तो शायद आपके मन में अब ये चल रहा होगा कि LUMPSUM तो डेफिनेटली बेटर है SIP से, पर ऐसा नहीं है। एक और एग्जांपल समझते हैं। ये है ICICI Prudential Technology Direct Plan Growth Mutual Funds. इसमें मैंने इन्वेस्ट किया है और मैं आपको रिकमेंड बिल्कुल भी नहीं कर रहा हूँ। तो लास्ट एक साल में इस म्यूचुअल फंड ने माइनस नाइनटीन पॉइंट फाइव एट परसेंट का रिटर्न दिया है। इनका एनएवी था 175.77 पे फर्स्ट अप्रैल 2022 में एंड 28 मार्च 2023 में इनका एनएवी ड्रॉप हुआ है 140 के अराउंड। तो मान लेते हैं कि आपने इस फंड में फर्स्ट अप्रैल 2022 में एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए होते तो उसका वैल्यू आज अस्सी हजार चार सौ बीस रुपए हो जाता। लेकिन यही अगर आपने SIP कंटिन्यू किया होता एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज का, तब भी आपको नुकसान होता, पर आपकी इन्वेस्टमेंट वैल्यू 96,849 रुपीज होती, जो काफी कम लॉस है कंपेयर टू LUMPSUM investment में। तो एज ए इन्वेस्टर आपको लॉजिक पर भी ध्यान देना चाहिए, कोई म्यूचुअल फंड अच्छा परफॉर्म क्यों नहीं कर रहा है। तो इस म्यूचुअल फंड ने 46 कंपनीज में इन्वेस्ट किया है, जिसमें से 31.6% तो इन्होंने इन्फोसिस लिमिटेड पे ही इन्वेस्ट किया है, 18.4% टीसीएस पे, यानी इंडिया की टॉप 2 कंपनीज में इन्होंने हेवीली इन्वेस्ट किया है। तो इन्फोसिस ने लास्ट एक साल में माइनस twenty five point eight nine percent का रिटर्न दिया है, टीसीएस ने minus fourteen point eight zero percent का रिटर्न दिया है। तो इन दोनों होल्डिंग का ही अगर आप एवरेज रिटर्न्स कैलकुलेट करें तो 20% डाउन होता है। अगर आप अभी SIP रिडीम करते हैं तो आपको नुकसान ही होता है। तो ब्रीफ में मैं आपको यही समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब मार्केट गिरता है तो SIP में आपको फायदा होता है, यानी बेयरिश मार्केट में हमेशा SIP अच्छा परफॉर्म करेगा, और वही जब बुलिश मार्केट आता है, यानी जब मार्केट ऊपर जा रहा होता है, तो LUMPSUM में अच्छा फायदा मिल सकता है अगर आपकी टाइमिंग सही रही तो।
चलिए प्रैक्टिकली देखते हैं फर्स्ट टाइम SIP या LUMPSUM investment कैसे करते हैं। मैंने एंजल वन का यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है, ये स्पॉन्सर्ड नहीं है, आप कोई सा भी ऐप यूज कर सकते हैं अपनी SIP या LUMPSUM investment के लिए। तो मैंने अपने डेस्कटॉप से एंजल वन पे लॉग इन किया है। मैंने यहाँ क्लिक किया म्यूचुअल फंड्स पे, तो छह ऑप्शंस अवेलेबल है, SIP with hundred rupees, SIP with five hundred rupees, high returns, top rated, index funds and tax saving funds. तो मैंने क्लिक किया हाई रिटर्न्स पे और जो सबसे ऊपर आया है वो है quant small cap fund growth direct plan. इस म्यूचुअल फंड ने पिछले तीन सालों में 68.08% का रिटर्न दिया है और पांच सालों में 22.78% का। करंट एनएवी यानी नेट एसेट वैल्यू है 143.06 रुपीस का। तो quant small cap fund growth direct plan के ऊपर आप देख सकते हैं कुछ कीवर्ड्स लिखे हुए हैं। ये इक्विटी म्यूचुअल फंड्स है, यानी मोस्टली ये शेयर्स में इन्वेस्ट करते हैं। उसके बाद लिखा है स्मॉल कैप फंड्स, यानी ये स्मॉल कैप कंपनीज में इन्वेस्ट करते हैं। स्मॉल कैप कंपनीज वो है जिनका मार्केट कैपिटलाइजेशन 5000 करोड़ से कम होता है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि लिखा है ग्रोथ, इसका मतलब होता है जो भी डिविडेंड मिलता है वो सारे पैसे ये री इन्वेस्ट करते हैं। इसमें आप मिनिमम SIP हजार रुपए के साथ शुरू कर सकते हैं और मिनिमम LUMPSUM आप पांच हजार रुपए तक इन्वेस्ट कर सकते हैं। राइट साइड में हम देख सकते हैं योर इन्वेस्टमेंट पैड का ऑप्शन है। तो SIP के लिए आपको यहाँ पे कैलेंडर पे क्लिक करना है। मैंने सेलेक्ट किया है फर्स्ट मई 2023। उस दिन मेरे बैंक अकाउंट से पैसे ऑटोमेटिकली इस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट हो जाएगा। वन टाइम के लिए आपको SIP के राइट साइड पे क्लिक करना है, क्योंकि ये वन टाइम है इसीलिए कोई कैलेंडर नहीं है, तो आप मिनिमम पांच हजार रुपए इन्वेस्ट कर सकते हैं अपने यूपीआई या नेट बैंकिंग से। तो कंक्लूजन इस वीडियो का क्या है? नंबर वन, अपना SIP को बंद मत करिए। इन जनरल एक दो साल का रिटर्न्स पर फोकस आपको नहीं करना है, क्योंकि जब आप म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट करते हैं तो minimum three to five years invested रहिए, तभी आपको एक अच्छा रिटर्न्स मिल सकता है। नंबर टू, SIP सैलरीड व्यक्ति के लिए अच्छा ऑप्शन है और LUMPSUM बिजनेसमैन या उन लोगों के लिए बेटर हो सकता है जिनका एक फिक्स्ड इनकम नहीं है और जिनको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है स्टॉक मार्केट के बारे में। तीसरा एंड फाइनल कंक्लूजन ये है कि सबके लिए LUMPSUM investment सही नहीं है, क्योंकि पहली चीज आपको एक बड़ा कैपिटल चाहिए LUMPSUM से बेनिफिट लेने के लिए एंड नॉलेज भी चाहिए स्टॉक मार्केट के बारे में। लेकिन SIP स्टार्ट करना बहुत ही ईजी है, यहाँ पे आप मिनिमम पैसों से भी स्टार्ट कर सकते हैं, तो एंट्री बैरियर बहुत ही कम है। ऐसे कई सारे म्यूचुअल फंड्स हैं जहां पर आप सिर्फ हंड्रेड रुपीज पर मंथ से भी शुरू कर सकते हैं। मैं म्यूचुअल फंड इन्वेस्टिंग पर एक क्रैश कोर्स बहुत जल्दी आप सभी के लिए ला रहा हूँ। आपको चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर देना है, जिससे तो जब मैं वो फ्री कोर्स अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक जरूर करिए एंड कमेंट्स में अपनी राय शेयर करिए। अगर आपके पास अभी और टाइम है तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं जो मैंने बनाया है डिविडेंड इन्वेस्टिंग के बारे में।